गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आज की स्पेशल क्लास में आप सीखेंगे भिन्न का जोड़ना जब तीन या तीन से अधिक पद हो, चार पद या पांच पद ऐसे कुछ हो, ऐसी कंडीशन में हम उनको कैसे करेंगे, चाहे तीन हो या चार पांच कितने भी हो, तरीका सेम होता है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जरा देखिए और समझिए कैसे होगा। चलो कैसे करेंगे। आ, इनका एक ही तरीका है, एलसीएम मेथड। एलसीएम मेथड से ही सबसे बेहतर इसको किया जा सकता है। ठीक है, क्रॉस मल्टीपल भी कर सकते हो बट वो तरीका मजा नहीं आता, गड़बड़ हो जाता है, लंबा हो जाता बहुत। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले क्या करेंगे, जो हर वाली संख्या उनका एलसीएम लेंगे। तो हर वाली संख्या में अगर आप देखो तो पांच है, सात है और दो है। इनका अगर एलसीएम ले लो आप तो सत्तर आएगा। कितना आएगा भैया? इनका एलसीएम सत्तर आएगा। अब यहां पे एक चीज आप समझना, वो क्या है कि जो इनका एलसीएम आया है वो एक बड़ी लाइन खींच करके नीचे लिख दिया जाएगा। ठीक है, अब पहली जो भिन्न है उसके हर से एलसीएम को भाग करेंगे, यानी सत्तर को आप पांच से भाग करके देखो कितना आएगा, चौदह आएगा, यानी फोर्टीन आएगा। एक बार करके देख लो, इतना तो तुम सबको जानते हो। ऐसे पांच एक कम पांच घटाओगे दो आएगा जीरो, पांच चौका बीस और ये कट जाएगा, कितना आएगा, फोर्टीन आएगा। फोर्टीन का सात में गुणा कर दोगे तो मेरे भाई इतना तो तुम जानते हो, हाँ कर लोगे ना। चौदह फत्ते अट्ठानबे होता है, फोर्टीन से बन जाए नाइनटी एट। देखो सात चौका अट्ठाईस हासिल दो, सात एक कम सात दो नौ। बात समझ में आया क्या किया मैंने? सबसे पहले दी गई भिन्नों के हरों का एलसीएम लिया, एलसीएम सत्तर आया। अब उस एलसीएम में पहली भिन्न के हर से यानी पांच से भाग किया, पांच से जब मैंने भाग किया एलसीएम में यानी सत्तर में तो चौदह आया। अब उस चौदह का पहली भिन्न के अंश में यानी न्यूमरेटर में मल्टीपल करेंगे, तो मल्टीपल कर दिया तो कितना आया नाइनटी एट, इसको लिख दिया। पहली भिन्न का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब सेकेंड fraction की बारी है। ठीक है, पहला फर्स्ट का सब कंप्लीट हुआ, अब सेकेंड की बारी है। सेकेंड में क्या होगा भैया, सेम तरीका होगा। आपको सेवन से भाग करना है एलसीएम में, एलसीएम मतलब सत्तर में। तुम्हें पता है कि सत्तर में दस बार जाएगा, सत, सात दहामा सत्तर ना, और जो दस आएगा उसका अंश में गुणा करोगे यानी दस का छह में साठ। ठीक है, अब दो से भाग करो सत्तर में पैंतीस आएगा भाई साहब, कितना आएगा पैंतीस। एलसीएम में टू का भाग करोगे पहली लास्ट वाली भिन्न के हर पे पैंतीस आएगा। पैंतीस का मल्टीपल करोगे आठ में, ठीक है, तो आठ पंचे चालीस हासिल चार, आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस। बात समझ में आई?
दो सौ अस्सी। इन सबको जोड़ देंगे और जो आएगा वही आंसर आ जाएगा, फाइनल में खत्म। सभी के लास्ट वाले डिजिट ले लो, ज़ीरो ज़ीरो, आठ, कितना हो गया आठ। दूसरा डिजिट ले लो आठ, छः चौदह, चौदह नौ, चौदह नौ, चौदह में छः जोड़ोगे तो बीस और तीन तेईस, ठीक है। हासिल आया कितना? दो। तीसरा अंक जोड़ो, तीसरा अंक केवल यही अकेला है तो हो जाएगा चार, चार सौ अड़तीस बटा सत्तर। इनको हम सही बटा में बदल सकते हैं, यानी मिश्र भिन्न में या कुछ और कर सकते हैं, बट हम इसके आगे इसको हल नहीं करेंगे क्योंकि हमारा टारगेट उनको जोड़ के एक आंसर दिखाना है। इसको अभी और सरल करेंगे और आगे एक कटे पिटेगा, लेकिन वो चीज इसमें नहीं सीखने वाले, वो सरलीकरण का भाग है, ठीक है। नहीं तो फिर सब खिचड़ी हो जाएगा, मजा नहीं आएगा। अब इसमें जोड़ने में देख लेना, अगर इस तरीके से आपको गलती हो रही है जोड़ने में तो ऐसे जोड़ लो, नाइनटी एट सिक्स और टू एट जीरो, ऐसे अंक सीधे सीधे पे होना चाहिए, आठ और नौ छह पंद्रह, पाँच बीस तीन तेईस, हाफिल दो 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 ये चार, ये भी एक तरीका है, ठीक है। लेकिन ये तरीका बहुत ध्यान रखना, इसमें नंबर सीधे सीधे पे होना चाहिए। अगर आपने ऐसे कहीं कर दिया 98, 60 और 238 तो ये गलत हो गया, फिर सब सत्यानाश हो गया। समझ रहे हो? ऐसे नहीं करना कभी, जो अंक बढ़ेगा आगे बढ़ेगा, पीछे नहीं। तो जिंदगी में कभी भी आगे बढ़ना चाहिए, यहां से ये सीखने को मिलता है, पीछे बढ़ोगे तो गलत हो जाएगा, है ना। चलो बढ़िया, देखो समझने वाली चीजें हैं, अगर समझ जाओगे तो अच्छी बात है, कोशिश करोगे तो कोई बड़ी बात नहीं है। अगले में चलो भैया, सबसे पहले दी गई भिन्नों के हर का क्या करेंगे, एलसीएम करेंगे। तो आठ पांच और एक का एलसीएम ले लो, आठ पंचे चालीस, एलसीएम कितना हो गया चालीस। अब उस एलसीएम को पहली भिन्न के हर से भाग करो, यानी चालीस को क्या करो, भाग करो आठ से, तो आठ पंचे चालीस, भागफल कितना आया, पांच आया। पांच का गुणा करो सात में, पांच सत्ते पैंतीस, फिर प्लस, ठीक है, हो गया। आगे बढ़ो, पहला भिन्न का काम खत्म। पहले मैंने एलसीएम ले लिया आठ पांच और एक का, चालीस आया। एलसीएम लेना आप जानते हो, बताया हूं। आठ से भाग किया चालीस में पांच आया, पांच का सात में गुणा किया पैंतीस आया। अब एलसीएम में दूसरे भिन्न के हर यानी पांच से भाग करो, तो पांच का भाग चालीस में करोगे आठ आएगा। आठ का ऊपर ग्यारह में गुणा करोगे यानी इलेवन एट जा एट्टी एट। समझ में आया? हमने सबसे पहले क्या किया, फर्स्ट fraction के डेनोमिनेटर से एलसीएम यानी फोर्टी को डिवाइड किया, जो कि हमें कितना मिला, फाइव मिला। फाइव का मल्टीपल फर्स्ट fraction के न्यूमरेटर में किया, यानी फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, ठीक। बीच में प्लस का साइन था लिख दिया। सेम प्रोसेस सेकेंड fraction और थर्ड fraction में करेंगे।
सेकेंड fraction के जो डिनोमिनेटर है, यानी हर जिसे बोलते हैं हिंदी में, उससे एलसीएम में भाग किया, यानी डिवाइड किया। तो फाइव से जब फोर्टी को डिवाइड करेंगे एट आएगा। एट का मल्टीपल इलेवन में किया, एटी एट आया। खत्म, सेकेंड भी खत्म। थर्ड में आ जाओ, वन, यानी थर्ड fraction के डिनोमिनेटर से हम एलसीएम को डिवाइड करेंगे, यानी चालीस को एक से भाग करेंगे तो क्या आएगा, चालीस आएगा, आएगा। अब उस जो भी हमें प्राप्त हुआ कोएफिशिएंट उससे मल्टीपल करो इसके न्यूमरेटर में, चालीस का दो में गुणा करो अस्सी। समझ में आया? जोड़ डालो भैया इनको। चलो लास्ट लास्ट वाले अंक जोड़ लो, जीरो आठ पांच तेरह, हासिल आया एक, ठीक है, डन। जीरो आठ पांच तेरह हासिल एक, आठ आठ सोलह, तीन उन्नीस, एक बीस, ये आपका आ गया आंसर। इसके आगे इसको अगर सरल किया जा सकता है तो वो इस क्लास का भाग नहीं है, पार्ट नहीं है, उसको मैं अगली क्लास में बताऊंगा। देखो थोड़े से fraction लंबे हैं तो थोड़े से ज्यादा टाइम लग सकते हैं, बट आपको समझना है, और अगर समझ गए तो फिर नहीं ये आप पार है रे भैया। चलो पहले एलसीएम ले लो पंद्रह छह और तीन का। देखो शॉर्टकट में एलसीएम बताऊंगा, बहुत लंबा नहीं खींचूंगा, ठीक है। तो तीन दूना छह, तीन पचे पंद्रह, ठीक है। अब दो और पांच यानी तीन दूना छह पंचे तीस, इनका एलसीएम कितना आएगा, तीस आएगा। अब तुम्हें एलसीएम लेना नहीं आता है तो उसका वीडियो मैं अलग से बनाया हूं, कमेंट करना, उसका वीडियो दे दिया जाएगा एलसीएम वाला। तीस एकमात्र ऐसी छोटी से छोटी संख्या है जिससे भाग करने पर, मतलब जिसमें जिसमें पंद्रह का भाग भी पूरी पूरा जाएगा, छह का भी जाएगा, तीन का भी जाएगा। तीस से छोटी कोई ऐसी संख्या नहीं है जिसमें सबका तीनों का भाग जाए, ऐसा नहीं है, ठीक है। आ जाओ हल पे आओ। फर्स्ट fraction के डेनोमिनेटर यानी हर से भाग करेंगे एलसीएम में। पंद्रह का भाग करोगे तीस में दो आएगा, दो का तेरह में गुणा करोगे छब्बीस आएगा। यही तरीका इसमें अपनाओगे, छह का भाग तीस में करोगे पांच आएगा और पांच सत्ते पैंतीस, तीन का भाग तीस में करोगे दस आएगा, एक में गुणा करोगे दस। जोड़ डालो भैया, लास्ट लास्ट वाले अंक जोड़ डालो, पांच छह ग्यारह, हासिल एक, एक जोड़ दो इसमें दो, तीन पांच और दो सात, खत्म। बताओ छब्बीस दस छत्तीस और पैंतीस और छत्तीस जोड़ोगे तो इकहत्तर आएगा, सही है। यही तरीका है, यही सब पढ़ाई है, यही सब कहानी है। कुछ भी कहना है तो मुझे बता दो भैया, नहीं ना आगे बढ़े। चलो फोर नंबर बताओ, कर लोगे सभी पक्का ना? ईमानदारी से बताना, बिल्कुल झूठ ना बोलना, ये तुम्हारे लिए होमवर्क रहेगा। पक्का कर लोगे ना? बताओ, दिल पे हाथ रख के बोलो, कर लोगे ना? चलो कर लोगे तो फिर अच्छी बात है, गुड भैया। चलो चलो आगे फाइव नंबर में आ जाओ। चलो इसको बताओ, कह रहा है इसको क्या करिए, वही करिए जो अभी तक करते आए हो। बता दूं क्या, थोड़ा सा बता देता हूं। तीन सात और दो का एलसीएम देखो बहुत आसान है भाई साहब, इनका एलसीएम क्या होगा जानते हो तुम? तीन सते इक्कीस या सात दूना चौदह तीन बयालीस। मैंने डायरेक्ट गुणा क्यों कर लिया? क्योंकि इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं था आपस में, ठीक है। सात तीन और दो में कोई कॉमन फैक्टर नहीं वन को छोड़कर, इसलिए इनका जो एलसीएम होगा इनका गुणा करने पर ही मिलेगा। हर जगह ऐसा लागू नहीं होता, लेकिन अगर वो सभी अभाज्य हैं आपस में, उनमें कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तब ऐसा होता है। इसको मैं जल्दी हल कर देता हूं, ठीक है। तीन का भाग करोगे बयालीस में तो चौदह आएगा, ऊपर एक गुणा करोगे। सात का भाग करोगे बयालीस में छह आएगा, छह का दो में बारह, दो का भाग करोगे बयालीस में इक्कीस आएगा, इक्कीस का आठ में गुणा करोगे आठ एक कम आठ, आठ दूना सोलह, ठीक है। जोड़ डालो फटाफट, आठ दो दस चार चौदह, आठ दो दस चार चौदह, हासिल एक, ये हो गया सात, एक आठ एक नौ, ठीक है, खत्म, कोई हासिल नहीं, एक, ये आ गया आपका आंसर, है ना, कोई डाउट ना किसी को। अब अगर इसमें कहीं जोड़ने घटाने में कोई मिस्टेक है तो मुझे बता दो। देखो अक्सर अगर कहीं छोटी सी गलती हो गई वीडियो वायरल हो जाता है गुरु, कभी कभी जानबूझ के गलती करना पड़ता है, जानते हो क्यों? क्योंकि लोग उसको फिर खूब सारा कमेंट करते हैं, आपने गलती कर दिया, आपने गलत कर दिया, आपने गलत क्यों पढ़ा दिया। वो रिएक्शन यूट्यूब समझता है कि इसमें कुछ अच्छा हो रहा है, इसलिए वीडियो वायरल हो जाती है। तो क्या करें, तुम लोग सही चीज वायरल करते नहीं हो। आजकल देखो कोई किसी को गाली गलौज कर रहा है, नंगा नाच नचा रहा है, कोई बहुत ही बुरा भला कर रहा है, सोशल मीडिया पे वायरल हो जा रहा है। अच्छा कितना भी कर लो नहीं वायरल होगे, कोई नहीं देखेगा। अच्छाई का जमाना नहीं जनाब, ठीक है। लेकिन मैं फिर भी अच्छाई पे अच्छाई करे जा रहा हूं, देखा जाएगा जो होगा। पंद्रह सितंबर से BASIC_MATHS का न्यू बैच आ रहा है। जो भी कैंडिडेट इसको इनरोल करना चाहते हैं, दिए गए इस नंबर पर इसका स्क्रीनशॉट लेकर के जरूर भेजें, जिससे आप इस बैच में ज्वाइन कर पाएं, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। इसमें इतना ही, नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करिएगा। अगले टॉपिक में क्या पढ़ाऊं कमेंट करके मुझे जरूर बताना, ठीक है। Thank you.